नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज बनाएंगे हम मिर्ची का यम्मी यम्मी अचार। दोस्तों देखिए, देखने में कितना सुंदर लग रहा है अचार। आज हम अलग तरीके से अचार को बनाएंगे, बिल्कुल अलग तरीका। आप भी इस तरह से अचार बनाकर अपने घर में सालों साल रख सकते हैं, ये कभी भी खराब नहीं होगा। वैसे तो ये एक महीना भी नहीं बचेगा, क्योंकि इतना टेस्टी अचार बनेगा कि आप हर रोज मांग मांग कर खाएंगे अचार। तो चलिए बना लेते हैं अचार मिर्ची का। दोस्तों मिर्ची का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ ली है 250 ग्राम मिर्च। इस तरह से अचार की मिर्च आप दूसरी भी ले सकते हैं, जैसे कि मार्केट से अलग-अलग स्टाइल में मिलती हैं, अलग-अलग तरह की मिर्च मिलती है। आपने जिस मिर्ची का अचार डालना है वो ले सकते हैं। मैंने इन मिर्चों को अच्छे तरीके से धो लिया था और धोकर इनको थोड़ी देर ऐसे ही रख दी ताकि इसका पानी सूख जाए। पानी नहीं होना चाहिए आपकी मिर्ची में। तो इस तरीके से आपने मिर्ची ले लेनी है। साथ में लेना है एक नींबू। वैसे अगर आपके पास छोटे नींबू हैं तो आपने लेने हैं चार नींबू, और अगर बड़े नींबू हैं तो मेरा एक या दो से गुजारा हो जाएगा। ये बड़े-बड़े नींबू हैं, इनमें एक में ही बहुत सारा रस होता है। तो इस तरीके से मैं ले रही हूँ। अभी मैंने लिए हैं दो नींबू, बाद में मैं देखूंगी कि मुझे एक की ज़रूरत है या दो की ज़रूरत है। तो इस तरीके से मैंने ये मिर्ची ले ली है और इनकी जो पीछे से डंडियाँ होती है ना, ये काट लें इस तरीके से। ये सारी की सारी आप निकाल दें, क्योंकि यदि आप इन डंडियों के साथ मिर्ची का अचार बनाएंगे तो आपकी मिर्ची का अचार खराब हो जाएगा। तो आपने इनको सारी को निकाल देना है। ये देखिए मैंने ये सारी निकाल दी है। अब मैं इनको काटूंगी। आपने काटना अलग स्टाइल से है। आज हम बनाएंगे इस तरह से छोटे-छोटे पीस वाला अचार। दोस्तों लंबे में भी आप वैसे तो काट सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आज छोटे-छोटे पीसेस कर रहे हैं मिर्ची के। तो इस तरीके से आपने सीजर से काट लेना है, क्योंकि यदि चाकू से काटेंगे ना तो चाकू से काटने पर आपके हाथों में जलन हो सकती है। तो इस तरीके से मार्केट से मिलती है सीजर सब्जियां काटने की, आप ले सकते हैं। यदि आपको भी इस तरह की सीजर चाहिए तो दोस्तों हमने वीडियो के नीचे लिंक दिया है, वहां से आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। तो चलिए काटते हैं मिर्ची। अभी मैं एक एक काट रही हूँ, लेकिन दोस्तों एक बात आपने सोची है, यदि हम एक एक मिर्च काटते हैं तो हमें काफ़ी सारा टाइम लग जाता है। तो आज मैं आपको तरीका बताती हूँ जिससे ये फटाफट से आपकी मिर्ची कट जाएंगी। तो मैंने एक भी आपको काट के दिखा दी है, तो मैं अभी इनको कट्ठी को काट के दिखाऊंगी कि बहुत सारी मिर्ची एक साथ कैसे कटेंगी। आपने ये लेनी है, सात आठ मिर्ची ले लेनी है आपने। इस तरीके से एक साइज की कर लें और हाथ में इस तरह से पकड़ लें और कैंची से इस तरह से काट लें। इससे क्या होगा, बहुत सारी मिर्ची एक साथ में ही कट जाएंगी, आपका ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा।
इस तरह से आप काट लें। जब छोटी छोटी रह जाए तो आप एक एक पीसीस का काट सकते हैं एक एक मिर्च का। और शुरू में आप ज़्यादा ज़्यादा मिर्ची ले लें जितने आपके हाथ में आती हैं और काट लें। तो इस तरीके से आपके बड़ी ही जल्दी ये मिर्ची सारी कट जाएँगी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरी जो मिर्ची है बहुत ही जल्दी कट कर रेडी हो गई है। ये मैंने काट ली है सारी। अब हमने इनका अचार बनाना है। अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैं लेती हूँ एक छोटा सा पैन ले लें आप, गैस पर चढ़ाएँ उसे, गरम कर लें इसको। और गरम करने के बाद आपने इसमें डालने हैं, सबसे पहले मैं डाल रही हूँ मोटे वाली सौंफ दो छोटे चम्मच। अगर आप ज़्यादा अचार बना रहे हैं तो उस हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, यदि थोड़ा बना रहे हैं तो उस हिसाब से ही क्वांटिटी घटा सकते हैं। तो मैंने लिए हैं यहाँ पर दो चम्मच मोटे वाली सौंफ और एक चम्मच मेथी, साबुत मेथी लेनी है आपने। इसी चम्मच से मैं सारे मसाले ले रही हूँ। एक चम्मच आपने जीरा लेना है, साबुत वाला जीरा। इस तरह से आपने डाल देना है एक पैन में। और एक चम्मच आपने लेना है अजवाइन। दोस्तों इन चारों चीज़ों को अच्छे से रोस्ट करना है आपने गैस को ऑन करके। और गैस आप सिम ही रखें, क्योंकि यदि आप गैस ज़्यादा करेंगे तो ये आपके जो मसाले हैं वो ज़्यादा भुन जाएंगे, तो उनका जो टेस्ट आएगा वो कड़वा कड़वा आएगा। तो इस तरह से आपने सिम गैस पर इसे भूनना है, यानी रोस्ट करना है। ये देखिए दोस्तों, मेरे मसाले अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब आपने इसमें डालना है दो चम्मच मस्टर्ड सीड्स के, जो राई होती है बारीक वाली, वो आपने लेनी है। यहाँ पर याद रखिए कि गैस आपने बंद कर देनी है, क्योंकि ये बड़ी ही जल्दी रोस्ट हो जाती है जो राई होती है। और गरम-गरम ही पैन में आपने इसको डालना है और ये रोस्ट हो जाएगी बिना गैस चलाए। तो इस तरह से मेरे मसाले तो भून चुके हैं। अब आपने लेनी है एक प्लेट। प्लेट में आपने ये सारे मसाले डाल लेने हैं ताकि ये ठंडे हो जाए। अब आपने वही पैन लेना है जो हम ले रहे थे, वही ले सकते हैं या अलग भी ले सकते हैं। इसमें लगभग चार से पाँच चम्मच ऑयल के डालने हैं। ऑयल आप सरसों का लें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि सरसों के ऑयल से जो आपका अचार बनेगा वो बहुत ही टेस्टी बनेगा और उसकी लाइफ भी ज़्यादा रहेगी। सरसों के तेल से बहुत ही अच्छा अचार निकल कर आता है। तो इस तरीके से आपने ये गर्म करना है। जब ये पूरा अच्छे से गर्म हो जाए, यानी इसमें धुआं सा निकलने लगे, तो आपने गैस को बंद कर देना है, क्योंकि हमारा जो तेल था गरम करना था इतना ही करना था और कुछ नहीं डालना है इसमें। और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। अब लेते हैं अपने मसाले जो हमने अभी रोस्ट किए थे और इनको डाल लेते हैं एक मिक्सी जार में। और इसमें डालना है दोस्तों आपने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। जो चम्मच मैं पहले ले रही थी वही मैं अभी ले रही हूँ। और आधा छोटा चम्मच आपने हल्दी डालनी है। हल्दी से जो आपके अचार का कलर आएगा वो बहुत ही टेस्टी आएगा। एक चम्मच आपने गरम मसाला ले लेना है। आधा छोटा चम्मच आपने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है और आधा छोटा चम्मच आपने लाल मिर्च पाउडर डालना है। इस तरीके से हमने ये सारे मसाले डाल लिए हैं और इसको कूट लेना है, यानी मिक्सी जार में से पीस लेना है।
ये मसाले दोस्तों आप ठंडा होने पर ही पीसें। तो इस तरीके से मेरे मसाले पिस चुके हैं और मैं अपनी जो मिर्चें काटी थी इसमें डाल लेती हूँ इस मसाले को। अब और भी मसाले हमने इसमें डालने हैं, जैसे कि पहले आप इनको मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आपने अपने टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालना है। नमक आप एक से डेढ़ स्पून डाल सकते हैं, जो मैं छोटे वाला ले रही हूँ, बस आपने यही डालना है, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच मैं डालूंगी यहाँ पर कलौंजी, यानी निगला सीड भी इसे बोलते हैं, तो वो आप ले लीजिए। इनसे जो अचार बनता है, निगला सीड से डालते हैं हम निगला सीड, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप कलौंजी इस तरीके से ले लीजिए। अब मैंने लिया है यहाँ पर नींबू। नींबू को काट लीजिए और इसका रस डालिए इसमें निचोड़ कर, बीज वगैरह अलग निकाल लीजिए और इसका रस डालिए। आप चाहे तो इसका रस निकाल सकते हैं पहले, लेकिन रस डालने से पहले मैं इसमें डाल लेती हूँ आधा छोटा चम्मच काला नमक। काले नमक से जो आपका अचार बनता है बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब इसमें नींबू निचोड़ लीजिए। नींबू मैं एक ही ले रही हूँ क्योंकि इससे काफ़ी रस निकल चुका है, तो मैं एक ही लूँगी, दूसरे को मैं नहीं लूँगी। अब इसको मिक्स कर लेते हैं और इसमें जाएगा दोस्तों आधा छोटा चम्मच हींग। हींग से जो आपके अचार की खुशबू आएगी वो इतनी टेस्टी आएगी कि आपको सूंघ कर ही इसको खाने का मन करेगा। तो इस तरह से आपने ये डाल लेना है सामान। और दोस्तों इसमें मैं थोड़ी सी डाल रही हूँ चीनी। इस तरीके से मैंने थोड़ी सी ली है चीनी और इसमें डाल लेते हैं। इससे क्या होगा, आपके अचार का फ्लेवर बढ़कर आएगा, खट्टा मीठा सा आपका जो अचार है वो लगेगा आपको। यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आपके पास आम के अचार का मसाला है या फिर नींबू के अचार का मसाला है तो वो भी इसमें डाल सकते हैं। उससे भी आपका जो अचार बनेगा वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। आने वाले दिनों में हम वो भी आपको अचार बनाकर दिखाएंगे कि कैसे आपका अचार बनेगा। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा अचार बनकर तैयार है। लॉन्ग लाइफ के लिए इसके हमने नींबू डाला है। आप इसमें सिरका भी डाल सकते हैं, नींबू भी डाल सकते हैं, सिरका भी, और दोनों चीज़ें भी आप डाल सकते हैं। एक चम्मच आप सिरका डाल सकते हैं इसमें। तो इस तरीके से मेरा अचार बनकर रेडी हो गया है। अब आपने इसको एक जार में भरकर रख लेना है। कांच का जार ले सकते हैं या फिर और कोई जार ले सकते हैं। कांच के जार में वैसे आपका जो अचार है वो काफ़ी दिनों तक सेफ रहता है। और लेना कैसे है आपने जार, जार को पहले अच्छे से गर्म पानी से धो लें ताकि उसमें कुछ भी गंदगी वगैरह ना रहे और उसको धूप में सुखा लें या फिर कपड़े से अच्छे से पोंछ लें ताकि उसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो इस तरीके से आपने ये सारी मिर्ची जार में भर लेनी है। ये देखिए दोस्तों, मेरी सारी मिर्ची जार में भर चुकी है। अब मैंने एक काम और करना है, इसको थोड़ा सा दबा देते हैं चम्मच की मदद से ताकि ये थोड़ा सा नीचे बैठ जाए और इसमें डाल लेते हैं वही तेल जो हमने पकाया था। ये ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद ही आपने ये तेल डालना है। दोस्तों वैसे तो मैं उस बाउल में भी इसको मिक्स कर सकती थी, लेकिन मैं इसको इसी जार में डाल रही हूँ ताकि बार बार मुझे मेहनत ना करनी पड़े बर्तनों को अच्छे से साफ़ करने की। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा ये जार पूरा भर चुका है मिर्ची के अचार का। और दोस्तों आपने इसको थोड़ी सी देर के लिए धूप में रखना है, जैसे आप एक आध घंटे के लिए धूप में रख सकते हैं। धूप में रखने से क्या होगा, आपका अचार ऐसे कैसे ही बना रहेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत ही लाजवाब बनेगा। इसको थोड़ा सा हिला लें धूप में रखने के बाद, या फिर अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये ख़राब नहीं होगा। सालों साल चलने वाला अचार है। आप इस तरह से बहुत सारी मिर्चों का अचार बनाकर भी रख सकते हैं, या फिर थोड़ी थोड़ी मिर्ची का अचार इस तरह से बना लें। दोस्तों आप भी इस तरह से अपने घर में अचार बनाकर रखें और रोटी के साथ इसको खाएं, या फिर रोटी और सब्जी के साथ इसको खाएं, चावल के साथ भी खा सकते हैं साथ में लेकर। तो इस तरीके से दोस्तों आपने मिर्ची का अचार बनाना है और इसका एंजॉय करना है। तो दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप इस मिर्ची के अचार को कब बनाएंगे, कैसा आपका बना है, ये सब मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो में।